Hello friend, good morning, welcome my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो अभी बज रहे हैं दस, गुनगुन को जाना है सवा दस पे स्कूल। तो यहाँ पे मैं गुनगुन को रेडी कर रही हूँ। नाश्ता वाश्ता सब मैंने करा दिया। नाश्ता में तो कुछ नहीं करती है, सुबह ओनली दूध पीती है। तो इसको दूध वूध पिला के मैंने रेडी कर दिया। उसके बाद छोड़ दिया था स्कूल। फिर मैं कर रही हूँ यहाँ पे लंच की तैयारी। तो आज मैं बना रही हूँ कढ़ाई पनीर। तो सोचा चलो आपके साथ में भी रेसिपी शेयर कर देती हूँ। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाती हूँ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, ऑयल डाल दिया है। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा ना तो हमें इसमें पनीर को डाल के फ्राई करना है। बिल्कुल हल्का सा ही फ्राई करेंगे हम, पनीर का कच्चापन निकल जाए और ये ना थोड़ा सा इस पर पिंकिश कलर आ जाए, मतलब समथिंग एक मिनट से भी कम इसको फ्राई करना है। तो यहाँ मैंने पनीर को फ्राई कर लिया और उसी कढ़ाई मैंने शिमला मिर्ची को डाल दिया। इसको भी मैंने स्क्वायर शेप में कट किया था। तो शिमला मिर्ची को ना अस्सी परसेंट तक पका लेना है, तब तक हम प्याज को कट कर लेंगे। तो यहाँ प्याज भी मैं स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ और जो उसका एक्स्ट्रा प्याज निकलती है ना उसको मैं ग्रेवी में यूज करूँगी, तो उसको मैं जार में डालती जा रही हूँ। प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक सभी का मैं एक साथ में ही पेस्ट बनाती हूँ। तो सभी को मैंने यहाँ पे जार में कट कर लिया है, बस इनका पेस्ट बना लूँगी। और देखिए यहाँ पे ना हमारी जो शिमला मिर्ची है वो फिफ्टी परसेंट तक पक गई है। तो यहाँ मैंने प्याज को भी डाल दिया क्योंकि प्याज ना बहुत जल्दी से पक जाती है, बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। तो फिर मैंने उसको ना बाद में डाला उन्हीं के साथ में ही। और यहाँ पे हमारी जो प्याज और शिमला मिर्च है ना वो अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं, तो इनको हम बाहर निकाल लेंगे। इसी कढ़ाई में मैं ग्रेवी बनाऊंगी सब्ज़ी के लिए। तो यहाँ मैंने सारा कुछ बाहर निकाल दिया है और थोड़ा सा इसमें ऑयल डालेंगे, समथिंग दो छोटे चम्मच। ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम अपना यहाँ पे आटा लगाने की तैयारी कर लेते हैं, क्योंकि ग्रेवी को पकने में काफ़ी टाइम लग जाता है। तो इतने में मैं जो भी किचन के छोटे-छोटे काम रहते हैं उनको साथ के साथ करती जाती हूँ। तो जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो गया तो हमने इसमें थोड़े से साबुत मसाले डाले। इनसे ना सर्दियों में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्ज़ी में। तो ये तो मैं हमेशा ही डालती हूँ। और जो प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक का मैंने पेस्ट बनाया था उसको मैंने डाल दिया है। बस इसको ना अच्छे से पकने देंगे, बीच बीच में हम इसको चलाते रहेंगे और यहीं इसको देखती रहूँगी, साथ में ही फिर मैं आटा भी लगाती रहूँगी। तो देखिए जितने में ग्रेवी बनी ना उतने में तो मेरा आटा भी लग गया। तो ग्रेवी अभी पकी भी नहीं है, थोड़ा टाइम और है इसमें। आटा मैंने लगा के साइड कर दिया है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे बेसिक मसाले। तो मसाले में कुछ नहीं, बस वही हमारे नॉर्मल मसाले जो रहते हैं वही, नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, पनीर मसाला, यही सब मैंने इसमें डाला है। बाकी कोई भी एक्स्ट्रा मसाला मैंने इसमें नहीं डाला।
कोई भी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाओ ना, उसमें मेन रहती है ग्रेवी। अगर आपकी ग्रेवी अच्छे से पक गई तो तो सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अगर कहीं थोड़ी भी वो कच्ची रह गई, बस वहीं सब्ज़ी का टेस्ट बिगड़ जाता है। तो देखिए यहाँ पे ना ग्रेवी का कलर थोड़ा येलो येलो दिख रहा था तो मैंने इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। इससे ना कलर बहुत ही अच्छा आता है, तीखी नहीं होती है उतना। ये देखिए आप देख सकते हैं एकदम से ही इसका कलर चेंज हो गया। और देखिए यहाँ मेरी ग्रेवी भी अच्छे से पक गई है, कढ़ाई छोड़ रही है। तो बस अभी मैं इसमें डाल दूँगी प्याज, पनीर, शिमला मिर्च जो मैंने फ्राई करके रखे थे उनको डाल के अच्छे से मिक्स करके और दो तीन मिनट में इसको और पकाऊँगी। बस दो तीन मिनट में हमारी जो सब्ज़ी है वो रेडी हो जाएगी। दूसरी गैस पे यहाँ पे मैंने चाय बनने के लिए रख दी है। तो सुबह सुबह ना दो चाय मेरे को चाहिए ही चाहिए, एक सुबह आठ साढ़े आठ पे और एक समथिंग साढ़े दस ग्यारह बजे। तो यहाँ पे बन रही है मेरी दूसरी चाय। उतने में ही मैं फिर जो बर्तन वगैरह लगाने हैं उनको सेट कर दूँगी और जो भी किचन के छोटे मोटे काम है कुछ ना कुछ निकलता ही रहता है किचन में, तो साथ ही साथ में उनको भी यहाँ पे कर दूँगी। तो देखिए अभी मेरी चाय भी बन गई है और यहाँ पे किचन को भी मैंने काफ़ी हद तक सेट कर दिया है। पूरा तो तभी होगा जब पूरा खाना बन जाएगा, बट बर्तन वगैरह जो थे वो मैंने लगा के रख दिए हैं तो काफ़ी खाली खाली हो जाता है। और जो गंदे बर्तन थे उनको मैंने धुलने के लिए सिंक में डाल दिया है। और फिर किचन का काम ख़त्म करते ना एक घंटा कब निकल जाता है पता ही नहीं चलता, गुनगुन का टाइम हो जाता है लेने का। तो चाय पी के फिर फटाफट से मुझे उसको लेकर के आना, उसके बाद फिर मैं आके बनाऊंगी चपाती। और इतने में इसके पापा फिर अपना ऑफिस का काम रहता है उनका सुबह सुबह, और वो करके फिर नहा के चले जाते हैं मंदिर। वहाँ से आके फिर घर के मंदिर में पूजा करके वो रेडी होते हैं। इतने में मैं उनका लंच तैयार कर देती हूँ यहाँ पे। तो गुनगुन को लाने के बाद में फिर मैंने फटाफट से यहाँ पे चपाती बना दी थी और पूरा किचन का काम ख़त्म करके उसके बाद फिर गुन्नू को नहला के तब मैं नहाती हूँ, क्योंकि वो सुबह जब स्कूल जाती है ना तो उस टाइम पे नहा के नहीं जाती। अभी सर्दियाँ हो गई हैं, गर्मियों में तो सुबह में ही नहा के जाती थी, अभी वो आके नहाती है। और अगर मैं पहले नहा लेती हूँ ना तो वो पूरा मेरे को भिगो देती है, इसलिए पहले उसको नहलाना पड़ता है, फिर मैं नहाती हूँ। और दिन में फिर उसको एक्टिविटी कराना, पढ़ाना, यही सब काम रहता है, खाना खिलाना। और फिर पूरे दिन कुछ ना कुछ ये इधर फैला दिया उधर फैला दिया तो वो सब समेटना, इसके पीछे पीछे ढोलना, यही सब काम रहता है दिन में। और जब ये ट्यूशन चले जाती है पाँच बजे तब फिर मैंने यहाँ पे मशीन लगाई कपड़े धुलने के लिए और समथिंग साढ़े पाँच पौने छः पे फिर मैं संध्या आरती कर लेती हूँ। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए।